बच्चों, आज हम अपने सिक्स क्लास के एसएसटी कोर्स में geography का फर्स्ट चैप्टर करेंगे। चैप्टर का जो टाइटल है वो है सौरमंडल में पृथ्वी। सूर्यास्त के बाद आकाश को देखना कितना अच्छा लगता है। आसमान में पहले एक या दो चमकते बिंदु ही दिखते हैं, लेकिन बाद में इनकी संख्या बढ़ती जाती है। आप उनकी गणना नहीं कर सकते। संपूर्ण आकाश छोटी छोटी चमकदार वस्तुओं से भर जाता है, जिनमें से कुछ चमकीले होते हैं एवं कुछ धुंधले। ऐसा प्रतीत होता है मानो आकाश में हीरे जड़े हों। इनमें से कुछ टिमटिमाते प्रतीत होते हैं, लेकिन अगर आप उनको ध्यान से देखेंगे तो आप पाएँगे कि इनमें से कुछ की टिमटिमाहट अन्य से अलग है। ये बिना किसी टिमटिमाहट के चंद्रमा के समान चमकते हैं। पहले ही पैराग्राफ में आपको बताया गया है कि जब हम शाम को आकाश में देखते हैं तो हमें क्या दिखाई देता है, कुछ चमकती हुई चीज़ें दिखाई देती हैं आकाश में जो कि टिमटिमाती हैं। क्या टिमटिमाता है? तारे टिमटिमाते हैं। हमें आकाश में रात में क्या दिखाई देते हैं? चंद्रमा, तारे और कुछ कुछ तारों के समूह दिखाई देते हैं जो कि चमकते हैं। इन चमकीली वस्तुओं के साथ साथ आप लगभग प्रतिदिन चंद्रमा को भी देखते हैं। इन तारों के अलावा हमें और क्या दिखाई देता है आकाश में? चंद्रमा दिखाई देता है। यह अलग अलग समय पर अलग आकार तथा अलग स्थितियों में दिखाई पड़ता है। चंद्रमा की क्या विशेषता है कि वो हर रोज उसका आकार अलग होता है और उसकी स्थिति भी अलग होती है। आकाश में उसकी जो दिशा होती है वो भी अलग होती है। आप पूर्ण चंद्र को लगभग एक महीने में एक बार देख सकते हैं। यह पूर्ण चंद्रमा वाली रात या पूर्णिमा होती है। पंद्रह दिन के बाद आप इसे नहीं देख सकते। यह नए चंद्रमा की रात्रि या अमावस्या होती है। ऐसी रात में अगर आसमान साफ है तो आप आसमान का अवलोकन अच्छी तरह से कर सकते हैं। यहाँ पर हमें पूर्णिमा और अमावस्या के बारे में बताया गया है। पूर्णिमा क्या होती है कि चंद्र, जैसे कि हम पढ़ चुके हैं कि चंद्रमा की स्थिति और आकार जो है आसमान में वो बदलते रहते हैं। पंद्रह दिन तक चंद्रमा का आकार बढ़ता रहता है और जब वो पूर्ण आकार में हमें दिखाई देता है उस दिन होती है पूर्णिमा, और जब वो घटता घटता सबसे छोटे आकार में रह जाता है उस रात को हम कहते हैं अमावस्या। क्या आपको इस बात पर आश्चर्य नहीं होता है कि हम दिन के समय चंद्रमा एवं इन सभी छोटी चमकीली वस्तुओं को क्यों नहीं देख पाते हैं? ऐसा इसलिए है क्योंकि सूर्य के अत्यधिक तेज प्रकाश के कारण रात के समय चमकने वाली वस्तुओं को हम दिन में नहीं देख पाते हैं। और यहाँ पर बताया गया है कि ये जो चंद्रमा, तारे और जो दूसरी चीज़ें हैं आकाश में जो रात को चमकती हुई दिखाई देती हैं वो दिन में इसलिए नहीं दिखाई देती क्योंकि दिन में सूरज होता है आसमान में, जिसके प्रकाश में ये सब चीज़ें ढक जाती हैं और हमें दिखाई नहीं देती हैं।
इस चीज़ को समझने के लिए यहाँ दाईं तरफ़ एक प्रयोग भी दिया गया है, आप इसको करके समझ सकते हैं बहुत अच्छी तरह से। कुछ खगोलीय पिंड बड़े आकार वाले तथा गर्म होते हैं, ये गैसों से बने होते हैं। इनके पास अपनी ऊष्मा तथा प्रकाश होता है, जिसे वे बहुत बड़ी मात्रा में उत्सर्जित करते हैं। इन खगोलीय पिंडों को तारा कहते हैं। सूर्य भी एक तारा है। यह हमें बताया गया है कि तारे क्या होते हैं। खगोलीय पिंड जो बड़े आकार के होते हैं, गर्म होते हैं, जिनके पास अपनी गर्मी होती है, अपनी रोशनी होती है और जो बहुत बड़ी मात्रा में रोशनी भी उत्सर्जित करते हैं, ऐसे सभी खगोलीय पिंडों को कहते हैं हम तारा। और सूर्य भी क्या है, एक तारा ही है। सूर्य भी एक प्रकार का तारा है। रात के समय चमकते हुए अनगिनत तारे सूर्य के समान ही हैं, लेकिन हमसे बहुत अधिक दूर होने के कारण हम लोग उनकी ऊष्मा या प्रकाश को महसूस नहीं करते हैं तथा वे अत्यंत छोटे दिखाई पड़ते हैं। अब आप सोचेंगे कि जब हमें सूरज इतना गर्म दिखाई देता है और सूरज हमें इतना बड़ा दिखाई देता है जो कि एक तारा है, तो अन्य तारे क्यों नहीं? ऐसा इसलिए क्योंकि सूरज जो है पृथ्वी के नज़दीक है, जबकि जो बाकी तारे हैं वो पृथ्वी से बहुत ज़्यादा दूर हैं। अपने आपने अवश्य ध्यान दिया होगा कि कुछ दूरी से देखने पर सभी वस्तुएँ बहुत छोटी दिखाई पड़ती हैं। अत्यधिक ऊंचाई पर उड़ रहा हवाई जहाज़ कितना छोटा दिखाई देता है। रात्रि में आसमान की ओर देखते समय आप तारों के विभिन्न समूहों द्वारा बनाई गई विविध आकृतियों को देख सकते हैं। ये नक्षत्र मंडल कहलाते हैं। यहाँ पर बताया गया है कि तारों के समूह मिलकर जब कोई विशेष आकृति बना देते हैं तो उसे कहते हैं नक्षत्र मंडल। और आरसा मेजर और बिग बिग बियर इसी प्रकार का एक नक्षत्र मंडल है। और बहुत आसानी से पहचान में आने वाला नक्षत्र मंडल है सप्तऋषि, जो यहाँ चित्र में दिखाया भी गया है। यह सात तारों का समूह है जो कि नक्षत्र मंडल अरसा मेजर का भाग है। अपने परिवार या पड़ोस में किसी बड़े व्यक्ति से कहिए कि वह आपको आसमान में और अधिक तारों, ग्रहों तथा नक्षत्र मंडलों को दिखाएँ। प्राचीन समय में लोग रात्रि में दिशा का निर्धारण तारों की सहायता से करते थे। उत्तरी तारा उत्तर दिशा को बताता है। उत्तरी तारा होता है ध्रुव तारा। ध्रुव तारे का ही नाम है उत्तरी तारा। इसे ध्रुव तारा भी कहा जाता है। यह आसमान में हमेशा एक ही स्थान पर रहता है। ये चंद्रमा की तरह अपनी स्थिति नहीं बदलता है। कोई भी तारे जो हैं वो अपनी स्थिति और आकार नहीं बदलते हैं। उनका आकार और उनकी स्थिति आकाश में वैसी ही रहती है हमेशा।
हम सप्तऋषि की सहायता से ध्रुव तारे की स्थिति की को जान सकते हैं। चित्र 1.1 में आप देख सकेंगे कि यदि सप्तऋषि मंडल के संकेतक तारों को आपस में मिलाते हुए एक काल्पनिक रेखा खींची जाए एवं उसे आगे की ओर बढ़ाया जाए तो यह ध्रुव तारे की ओर इंगित करेगी। ये देखिए सप्तऋषि हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। और अगर आप यहाँ इस दिशा में खड़े होकर इन दो तारों की सीध में ऐसे देखेंगे तो आपको जो यहाँ पर बहुत तेज चमकता हुआ तारा दिखाई देगा, उस तारे का ही नाम क्या है? उत्तरी तारा या ध्रुव तारा। और इस बारे में हमने ये भी पढ़ा है कि पुराने समय में दिशा को नापने के लिए, दिशा को देखने के लिए तारों आदि खगोलीय पिंडों का ही इस्तेमाल किया जाता था। कुछ खगोलीय पिंडों में अपना प्रकाश एवं ऊष्मा नहीं होती है, वे तारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं, ऐसे पिंड ग्रह कहलाते हैं। अब हमने यहाँ सीखा है कि ग्रह क्या होते हैं। ग्रह वे खगोलीय पिंड पिंड होते हैं जिनकी ना अपना, अपनी रोशनी होती है, जिनके पास ना अपनी ऊष्मा होती है। ऐसे, ऐसी खगोलीय पिंडों क्या कहते हैं? ग्रह कहते हैं। ग्रह तारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं और तारों की रोशनी पड़ने से ही इनके ऊपर रोशनी जो है वो दिखाई देती है। ऐसे पिंड ग्रह कहलाते हैं। ग्रह जिसे अंग्रेजी में प्लेनेट कहते हैं, ग्रीक भाषा के प्लेनेटाई जिसे अंग्रेजी में शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है परिभ्रमक अर्थात चारों ओर घूमने वाले। पृथ्वी जिस पर हम रहते हैं एक ग्रह है, एक ग्रह है। यह अपना संपूर्ण प्रकाश एवं ऊष्मा सूर्य से प्राप्त करती है, जो पृथ्वी के सबसे नज़दीक का तारा है। पृथ्वी को बहुत अधिक दूरी से, जैसे चंद्रमा से देखने पर यह चंद्रमा की तरह चमकती हुई प्रतीत होगी। और ऐसा ही एक ग्रह क्या है? पृथ्वी है, जिसका अपना कोई प्रकाश नहीं, जिसके ऊपर अपनी कोई ऊष्मा नहीं है। उसके ऊपर जो रोशनी है वो किसके कारण है? मैं बेटे, तो पृथ्वी जो है वो हमें, अगर हम चंद्रमा से जाकर देखें तो वो वहाँ से हमें चमकती हुई लगेगी और ऐसे लगेगा जैसे ये भी कोई तारा है। अब जो नेक्स्ट पेज है उस पर ये चित्र है। यहाँ आपको समझाया गया है सूर्य से विभिन्न ग्रहों की जो स्थिति है। ये सूर्य है, सूर्य के सबसे नज़दीक जो ग्रह है, ग्रह क्या होते हैं? जिनका अपना कोई प्रकाश नहीं होता है, जिन जो तारों से प्रकाश और ऊष्मा प्राप्त करते हैं। सूर्य के सबसे नज़दीक है बुध, उसके बाद है वीनस या शुक्र, उसके बाद तीसरे नंबर पर है पृथ्वी, फिर है मार्स या मंगल, उसके बाद है जुपिटर जो आकार में सबसे बड़ा है। यहाँ बीच में एक क्षुद्र ग्रह पट्टी है, मतलब बीच में छोटे-छोटे खगोलीय पिंड हैं जो ग्रह तो नहीं हैं, लेकिन बीच में वो एक पट्टी का निर्माण करते हैं जो धुंधली धुंधली दिखाई देती है। उसके बाद है शनि। शनि के चारों ओर ये अपने छल्ले होते हैं। उसके बाद है यूरेनस और उसके बाद नेपच्यून। यहाँ इसी पृष्ठ पर यह भी बताया गया है कि हर ग्रह सूर्य का चक्कर लगाने में कितने दिन लगाता है, उसको कितना समय लगता है। आप इस सब जानकारी को एक पृष्ठ पर लिख लेंगे और अच्छे से इसको याद भी कर लेंगे। ये आपके भविष्य में काम आने वाली जानकारी है। आसमान में दिखने वाला चंद्रमा एक उपग्रह है। अब यहाँ हमें बताया जाएगा नेक्स्ट पेज पर कि उपग्रह किसे कहते हैं। चंद्रमा जो है वो भी एक उपग्रह है। ये हमारी पृथ्वी का सहचर है तथा इसके चारों ओर चक्कर लगाता है। हमारी पृथ्वी के समान सात अन्य ग्रह हैं जो सूर्य से प्रकाश एवं ऊष्मा प्राप्त करते हैं। उनमें से कुछ के पास अपने चंद्रमा भी हैं। यहाँ पर हमें पता चला है, क्या पता चला है कि चंद्रमा जो है वो एक उपग्रह है। वो किसका, वो पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है और पृथ्वी के अलावा सात अन्य भी ऐसे ग्रह हैं जो सूर्य से प्रकाश और ऊष्मा प्राप्त करते हैं, जो कि हमने पिछले पृष्ठ पर जो चित्र था उसमें देखा था। वो सब भी क्या हैं, ऐसे ही पृथ्वी की तरह ग्रह हैं और उनमें से भी कुछ के अपने उपग्रह हैं, जैसे पृथ्वी का चंद्रमा है। सौरमंडल, सूर्य आठ ग्रह, उपग्रह तथा कुछ अन्य खगोलीय पिंड जैसे क्षुद्र ग्रह एवं उल्का पिंड मिलकर सौरमंडल का निर्माण करते हैं। उसे हम और परिवार का हम सौर परिवार का नाम देते हैं, जिसका मुखिया सूर्य है। और यहाँ पर बताया गया है कि सौरमंडल क्या है। सौरमंडल क्या है? सूर्य, उसके आठ ग्रह और उन ग्रहों के जो उपग्रह हैं वो सब मिलकर सौरमंडल का निर्माण करते हैं। उनके अंदर कुछ उल्कापिंड भी होते हैं, कुछ क्षुद्र ग्रह भी होते हैं। जो हमने पिछले पेज पर ये जो चित्र देखा था, ये चित्र ये क्या है? सौरमंडल का ही एक चित्र है। आगे शुरू करते हैं। अब हमें एक एक करके सौरमंडल के हर सदस्य के बारे में संक्षिप्त जानकारी दी जाएगी। सबसे पहले आता है सूर्य। सूर्य सौरमंडल के केंद्र में स्थित है। यह बहुत बड़ा है एवं अत्यधिक गर्म गैसों से बना है। इसका खिंचाव बल इससे सौर मंडल को बांधे रखता है। सूर्य सौरमंडल के लिए प्रकाश एवं ऊष्मा का एकमात्र स्रोत है, लेकिन हम इसकी अत्यधिक तेज ऊष्मा को महसूस नहीं करते हैं क्योंकि सबसे नज़दीक का तारा होने के बावजूद यह हमसे बहुत दूर है। सूर्य पृथ्वी से लगभग पंद्रह करोड़ किलोमीटर दूर है।
यहाँ पर सूर्य के बारे में हमें जानकारी दी गई है। हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि सूर्य भी क्या है, एक तरह का तारा है। इसका खिंचाव बल है जो सौर मंडल को बाँध के रखता है। जो ग्रह और उपग्रह हैं, इसके बल के कारण वो आपस में खिंचे रहते हैं एक दूसरे की तरफ़। इसका अपना प्रकाश होता है, इसके पास इसके अंदर बहुत ज़्यादा ऊष्मा होती है, लेकिन वो गर्मी हमें इतनी ज़्यादा महसूस इसलिए नहीं होती है क्योंकि जो हमसे दूरी है सूर्य की वो कितनी है, पंद्रह करोड़ किलोमीटर। उसके बाद ग्रह आते हैं सौरमंडल में। हमारे सौर मंडल में आठ ग्रह हैं। सूर्य से शनि, सूर्य से दूरी के अनुसार वे हैं बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस तथा नेपच्यून। और अंग्रेजी में ये जो लाइन है, my very efficient mother just served us nuts, इसकी सहायता से हम याद कर सकते हैं। सौर मंडल के सभी आठ ग्रह एक निश्चित पथ पर सूर्य का चक्कर लगाते हैं। ये रास्ते दीर्घवृत्ताकार में फैले हुए हैं। ये कक्षा कहलाते हैं। बुध सूर्य के सबसे नज़दीक है। अपने कक्षा में सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में इसे केवल अट्ठासी दिन लगते हैं। शुक्र को पृथ्वी का जुड़वां ग्रह माना जाता है क्योंकि इसका आकार एवं आकृति लगभग पृथ्वी के ही समान है। पृथ्वी और सूर्य को ट्विन सिस्टर्स भी कहते हैं क्योंकि ये आकार में लगभग एक दूसरे के बराबर हैं। अभी तक प्लूटो भी एक ग्रह माना जाता था, परंतु अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन ने अपनी बैठक अगस्त 2006 में यह निर्णय लिया कि कुछ समय पहले खोजे गए अन्य खगोलीय पिंड 2003 यूबी 313 सेरस तथा प्लूटो बौने ग्रह कहे जा सकते हैं। उसके बाद प्लूटो को ग्रह की कैटेगरी से निकालकर बौने ग्रह की श्रेणी में डाल दिया गया। पृथ्वी सूर्य से के हिसाब से, सूर्य की दूरी के हिसाब से पृथ्वी तीसरा ग्रह है और सूर्य की दूरी के हिसाब से तीसरा जो ग्रह पड़ता है वो होती है, वो है पृथ्वी। आकार में यह पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है और अगर हम आकार के हिसाब से देखें, साइज के हिसाब से देखें तो ये इसका नंबर पांचवा आता है। यह ध्रुवों के पास थोड़ी चपटी है। यही कारण है कि इसके आकार को भू आभ कहा जाता है। भू आभ का अर्थ है पृथ्वी के समान आकार। जीवन के लिए अनुकूल परिस्थितियां संभवतः केवल पृथ्वी पर ही पाई जाती हैं। पृथ्वी न तो अधिक गर्म है और न ही अधिक ठंडी। यहाँ पानी एवं वायु उपस्थित है जो हमारे जीवन के लिए आवश्यक है। वायु में जीवन के लिए आवश्यक गैसें जैसे ऑक्सीजन मौजूद है। इन्हीं कारणों से पृथ्वी सौर मंडल का सबसे अद्भुत ग्रह है। अंतरिक्ष से देखने पर पृथ्वी नीले रंग की दिखाई पड़ती है क्योंकि इसकी दो तिहाई सतह पानी से ढकी हुई है, इसलिए इसे नीला ग्रह भी कहा जाता है।
इस पैराग्राफ में हमने पृथ्वी की विशेषताओं को जाना है। यहाँ से हमें पता चला है कि पृथ्वी एक अद्भुत ग्रह है, जहाँ पर ऑक्सीजन है, जहाँ पर सूर्य की जो दूरी है वो आदर्श है, सूर्य की जो ऊष्मा है वो एक ऐसी क्वांटिटी में पहुँचती है जितने की उसकी ज़रूरत है जीवन के लिए। यहाँ पर ऑक्सीजन है, यहाँ पर पानी है जो उसको अद्भुत बनाती है और अनुकूल बनाती है जीवन के लिए। और अंतरिक्ष से देखने पर पृथ्वी कैसी दिखाई देती है? नीले रंग की। ऐसा क्यों है? क्योंकि पृथ्वी का जो दो तिहाई भाग है वो पानी से ढका हुआ है। आगे है चंद्रमा। हमारी पृथ्वी के पास केवल एक उपग्रह है, चंद्रमा। इसका व्यास पृथ्वी के व्यास का केवल एक चौथाई है। व्यास क्या होता है? मान लीजिए ये गोलाकृति है, गोला है कोई भी, अगर यहाँ से लेकर यहाँ तक किन्हीं भी दो बिंदुओं को हम आमने सामने आपस में मिला देंगे जो कि बीच में केंद्र से होकर गुजरे तो उसको कहते हैं व्यास। पृथ्वी का जो, चंद्रमा का जो व्यास है वो कितना है? पृथ्वी के व्यास का केवल एक चौथाई, उसका चौथा हिस्सा है। यह इतना बड़ा इसलिए प्रतीत होता है क्योंकि यह हमारे ग्रह से अन्य खगोलीय पिंडों की अपेक्षा नज़दीक है। यह हमसे लगभग तीन लाख चौरासी हज़ार चार सौ किलोमीटर दूर है। अब आप पृथ्वी से सूर्य एवं चंद्रमा की दूरियों की तुलना कर सकते हैं। हमें पता है कि पृथ्वी की चंद्रमा से दूरी कितनी है? तीन लाख चौरासी हज़ार चार सौ किलोमीटर। और पृथ्वी की सूर्य से दूरी कितनी थी? लगभग पंद्रह करोड़ किलोमीटर। यहाँ पर नीचे जो ये चित्र है इसमें रॉकेट का प्रक्षेपण कैसे करते हैं ये दिखाया गया है। ये बाद में जब हम ये सब टाइटल्स पढ़ेंगे साइड में तब ये सब देखेंगे। चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर लगभग 27 दिन में पूरा करता है। लगभग इतने ही समय में यह अपने अक्ष पर एक चक्कर भी पूरा करता है। इसके परिणाम स्वरूप पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है। चंद्रमा की परिस्थितियाँ जीवन के लिए अनुकूल नहीं है, मतलब वहाँ पर जीवन संभव नहीं है। इसकी सतह पर पर्वत, मैदान एवं गड्ढे हैं जो चंद्रमा की सतह पर छाया बनाते हैं। पूर्णिमा के दिन चंद्रमा पर इनकी छाया को देखा जा सकता है। आगे चंद्रमा के बाद बताया गया है क्षुद्र ग्रह के बारे में। तारों, ग्रहों एवं उपग्रहों के अतिरिक्त असंख्य छोटे पिंड भी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। इन पिंडों को क्षुद्र ग्रह कहते हैं। ये मंगल एवं बृहस्पति के कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार क्षुद्र ग्रह ग्रह के ही भाग होते हैं जो कि बहुत वर्ष पहले विस्फोट के बाद ग्रहों से टूटकर अलग हुए हैं। क्षुद्र ग्रह की पट्टी जो थी वो हमने उस पृष्ठ पर पीछे देखी भी थी जहाँ पर सौरमंडल का चित्र था, उसको आप दोबारा जाके देख लेंगे एक बार। उल्का पिंड सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़ों को उल्का पिंड कहते हैं। कभी कभी ये उल्का पिंड पृथ्वी के इतने नज़दीक आ जाते हैं कि इनकी प्रवृत्ति पृथ्वी पर गिरने की होती है। इस प्रक्रिया के दौरान वायु के साथ घर्षण होने के कारण ये गर्म होकर जल जाते हैं। फलस्वरूप चमकदार प्रकाश उत्पन्न होता है। कभी कभी कोई उल्का पूरी तरह जले बिना पृथ्वी पर गिरती है, जिससे धरातल पर गड्ढे बन जाते हैं। उल्का पिंड क्या होते हैं? सूर्य के चारों चक्कर लगाने वाले छोटे छोटे पत्थरों के टुकड़े हो, होते हैं और ये कभी कभी पृथ्वी पर गिर भी जाते हैं, जिनसे कि गड्ढे भी बन जाते हैं पृथ्वी पर। और ये बहुत तेज़ गति से क्योंकि पृथ्वी की तरफ़ आते हैं तो ये कई बार जल भी जाते हैं पूरी तरह से। क्या आपने तारों वाले खुले आकाश में एक ओर से दूसरी ओर तक फैली चौड़ी सफ़ेद पट्टी की तरह एक चमकदार रास्ते को देखा है? यह लाखों तारों का समूह है। यह पट्टी आकाश गंगा है, इसको इंग्लिश में कहते हैं मिल्की वे। हमारा सौर मंडल इस आकाश गंगा का एक भाग है। आकाश में, अंतरिक्ष में हजारों आकाश गंगाएँ हैं, असंख्य आकाश गंगाएँ हैं और जो हमारा सौर मंडल है वो इसी आकाश गंगा का एक हिस्सा है, जिसका नाम है मिल्की वे। वे इसकी कल्पना आकाश में प्रकाश की एक बहती नदी से की गई है। इस प्रकार इसका नाम आकाश गंगा पड़ा था। आकाश गंगा करोड़ों तारों, बादलों तथा गैसों की एक प्रणाली है। इस प्रकार की लाखों आकाश गंगाएँ मिलकर ब्रह्मांड का निर्माण करती हैं। ब्रह्मांड की विशालता की कल्पना करना अत्यधिक कठिन है। वैज्ञानिक अभी भी इसके आकार के संबंध में हमें कोई जानकारी नहीं है, लेकिन फिर भी हम जानते हैं कि हम सभी इसी ब्रह्मांड का हिस्सा हैं। ये हमारा चैप्टर था। चलिए एक बार जो साइड्स में छोटे छोटे नोट्स दिए गए हैं चैप्टर में, उनके बारे में भी पढ़ लेते हैं। प्रश्न नंबर चार पर ये सबसे पहली कोट थी, क्या आप जानते हैं? पौराणिक रोमन कहानियों में सोल सूर्य देवता को कहा जाता है। सौर शब्द का अर्थ है सूर्य से संबंधित, इसलिए सूर्य के परिवार को सौर मंडल कहा जाता है। सौर शब्द का उपयोग करते हुए और अधिक शब्दों का आप लिख सकते हैं या आप स्वयं करके देखेंगे। उसके बाद है शब्द की उत्पत्ति, के शब्द की उत्पत्ति कैसे होती है। ऐसे बहुत से शब्द जिनका उपयोग हम एक भाषा में करते हैं, अक्सर वे दूसरी भाषाओं से लिए गए शब्द हैं, संकेत हैं। उदाहरण के लिए geography एक अंग्रेजी शब्द है, ये ग्रीक भाषा से लिया गया शब्द है, जिसका अर्थ है पृथ्वी का विवरण, यह दो ग्रीक शब्दों से मिलकर बना है, जिनमें जी ई शब्द का अर्थ है पृथ्वी एवं ग्राफिया का अर्थ है लिखना। आइए पृथ्वी के संबंध में और अधिक जानें। जियो से मिलकर, जियो के आगे अगर हम लॉजी लगा देते तो होती है जियोलॉजी, मैट्री लगा देते तो जियोमेट्री और ऑइड लगा देते हैं तो जियो ऑइड। क्या आप जानते हैं, रात में आसमान को देखकर मनुष्य हमेशा से मोहित हुआ है। खगोलीय पिंडों एवं इसकी गति के संबंध में अध्ययन करने वालों को खगोल शास्त्री कहते हैं। आर्यभट्ट प्राचीन भारत के प्रसिद्ध खगोल शास्त्री थे। उन्होंने कहा था कि सभी ग्रह तथा चंद्रमा परिवर्तित परावर्तित सूर्य प्रकाश के कारण चमकते हैं। आज विश्व के सभी भागों में खगोलविद ब्रह्मांड के रहस्यों को खोजने में लगे हैं। जो खगोल शास्त्री वो क्या करते हैं, ब्रह्मांड के रहस्यों के बारे में हमें जानकारी देते हैं। प्रश्न नंबर पाँच पर चलते हैं। क्या आप जानते हैं प्रकाश की गति लगभग तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड है, मतलब एक सेकंड में प्रकाश तीन लाख किलोमीटर की दूरी तय कर सकता है। इस गति के बावजूद सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में लगभग आठ मिनट का समय लगता है। रोचक तथ्य, नील आर्मस्ट्रांग पहले व्यक्ति थे जिन्होंने 21 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को सबसे पहले चंद्रमा की सतह पर कदम रखा। मालूम करो कि क्या कोई भारतीय चंद्रमा पर गया है, या आप खोज के देखेंगे। उपग्रह एक खगोलीय पिंड है जो ग्रहों के चारों ओर उसी प्रकार चक्कर लगाता है जिस प्रकार यह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। मानव निर्मित उपग्रह भी होते हैं। फिर एक कृत्रिम पिंड है, यह वैज्ञानिकों के द्वारा बनाया गया है जिसका उपयोग ब्रह्मांड के बारे में जानकारी प्राप्त करने एवं पृथ्वी पर संचार माध्यम के लिए किया जाता है। संचार माध्यम मतलब जैसे टेलीफोन है, जैसे टीवी है, ये सब क्या है, संचार के माध्यम है। तो इन सबको जो सिग्नल मिलते हैं वो किससे मिल, मिलते हैं, जो ह्यूमन मेड सैटेलाइट्स होते हैं उनसे मिलते हैं। रॉकेट के द्वारा अंतरिक्ष में भेजा जाता है। इनको कैसे भेजते हैं आकाश में, रॉकेट के द्वारा भेजते हैं। चित्र में ये यहाँ पर समझाया गया है पूरी तरह से। अंतरिक्ष में उपस्थित कुछ भारतीय उपग्रह इनसेट, आईआरएस, एडुसेट इत्यादि हैं। जैसे ये रॉकेट का प्रक्षेपण है, यहाँ पर समझाया गया है। रॉकेट को छोड़ा गया है, फिर ये रॉकेट जो है पृथ्वी पर गिरा है और उपग्रह जो है वो अपनी कक्षा में प्रवेश कर चुका है। और अगर ये ठीक से पहुंच जाता तो वहाँ से, वहाँ से हमें जानकारियाँ भेजता रहता है।